हेलो दोस्तों कैसो आप लोग सबसे पहले आप लोगों को रक्षा बंदन की बहुत बहुत बढ़ाई कि अधि रक्षा बंदन है एस इजवल अपना उफिस भी ख्लोज है सो सुबह से मेरे को उतना काम नहीं था इनके मैंने अज लैपटोग खोड़ा है काम के लिए अभी बहुत लेट से करीब देश गैर वज उठा उसके बाद से एक बार भी काम लेकर बैठानी आराम से चल र है मतलब थोड़ा हो रहा है थोड़ा बंद हो रहा है अभी शाम से तो मतलब भायंकर बारिच है तो अच्छा लग रहा है वह थे थोड़ा ठंडा है उतना गर्मी भी नहीं आपे मुमाई में तो शायद आप तो ने मेरा पिछला वाला वीडियो देखा जहां पर हमने यह चिकन ट्रम स्टिक होपफुली सब को अच्छा लगा है और आज भी कुछ बनाने जा रहा हूं और यह दिए चैनीज दिश इस काल्ड़ कैंटनिस नूडल जो एसे ग्रेवी नूडल जो एक्चली यह में बहुत खाया करता था जब मैं कलकटा में था ता सो आई उस्स तो दर इस रेस्टोरेंट काल्ड गोल्डन जॉइ तो मैं जब भी बी कलकटा जाता हूं मैं विदोट फेल वहां पर जाता ही हूं एक गार के लिए भी तो वहां के चैनीज मुझे बहुत पसंद यह लव दोस चैनीज तो जब से मैं वहां पर खाया मैं जितनी भी बार मैं गय है यह जो आइटम है Cantonese noodle यह बहुत ही टेस्टी है बहुत ही मुझे तो बहुत पसंदे और इसमें सबसे बड़ी बात क्या है इसमें तेल मसाला जो होता है जो भी स्पाइस बगर है वह कम डागा जाता है जिसके लिए ना वहली होता है in fact it is good for kids also बहुत अच्छा लगता है म आपको ऐसा नहीं लगे कि मतलब नूडल सका रहें बड़ कुछ अलगी लेगा टेस्ट बिकास मैं मैं तो बताई रहाता है जितनी वीवान में जाता हो कलगटा में मैं जातो उस रेस्टरान में और मैं यह आइटम लेता हूं तो इसमें चीज है अगर आप वेज कैंटोनी नूडल्स लोगे तो उसके लिए आपको साथ में चिकन का कोई सैट डिश लेना पड़ेगा बट आज में जो बनाने जा रहा हूं न वह है नौन वेज कैंटोनी स्नूडल बिकास उसमें चिकन भी जाएगा साथ में तो इसके लिए मैं अलग से कोई चिकन का सैट डिश तो अच्छा लगेगा अगर आपने बनाते हो उसमें चिकन डालते हो चिकन तो आपको जरूरती नहीं है बनाने के कुछ अलग से यह आपको चलेगा अंद दूसरी बात है कि यह जो आइटेम है आपको एकदम गर्मा गर्म परोशना पड़ेगा गर्मा गर्म अगर ठंडा हो जाता है देन विल लूज अटेस्ट सिदी से बात है गरम गर्म करेंगे फटक से आपको सर्फ करना पड़ेगा ठीक है जैसे ठंडा होगा इसका टेस्ट में बहुत फरक आएगा आपको लगेगा यह मैं क्या खा रहा हूँ यह बिस उसमें कॉंट रहता है इसलिए मैं कर बता हूं कैसे बनाते हैं देखो ट्राइकर ऑफ फिर खाने के बाद फिर मुझे कमेंट्स करो ट्क है लेट्स गो का झाल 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 झाल